Hello everyone, a very very good evening to all of you. कैसे हैं आप लोग? और बच्चों ना ये लेट तो मत लिखो, ठीक है? मैं लेट बिल्कुल भी नहीं हूँ, टाइम पे आ गई हूँ। जैसा कि आपको पता था कि आज से, है ना, आज से शाम के सात बजे आपको डेली क्लास 11 की क्लासेस मिलने वाली हैं। आप सबने बहुत ज़्यादा कमेंट्स करे थे कि मैम प्लीज़ यूट्यूब पर क्लास चलवा दो। और बच्चों आप लोगों की डिमांड जो है ना हमारे जो है सर आंखों पर रहती है, आपको पता है। आप जो भी बोलते हो बस उसे हम लोग पूरा करने के लिए ठान लेते हैं और पूरा करके ही मानते हैं। तो बच्चों आप सबकी डिमांड पर और आप सबके प्यार पर हम लोगों ने वापस से जो है क्लास स्टार्ट करना, अ, शुरू कर दिया है और आपको रेगुलरली शाम के सात बजे क्लास मिलेगी। So very good evening to all of you. बच्चों मैं तो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ और तुम लोग बिल्कुल टाइम पर आ गए हो, तो इससे मुझे साफ पता चल रहा है कि तुम लोग भी उतने ही ज़्यादा एक्साइटेड हो। क्या बात है भैया, एक बार जल्दी से जो है ना हर बार की तरह जैसे हम लोग क्लास टेंथ में जो है क्लास शुरू करते थे आग के साथ, आज बच्चों वही आग मुझे यहाँ पर दिखनी चाहिए। देखो यार मेरे अंदर तो बहुत ज़्यादा एनर्जी है ना, तुम लोगों से मिलने के लिए, तुम लोगों को पढ़ाने के लिए मैं तो हमेशा ही रेडी रहती हूँ। और बच्चों हम लोग काफ़ी दिनों बाद मिल रहे हैं, है ना बच्चों। बिल्कुल सही कहा, आपका साथ तो नहीं छोड़ेंगे। वेरी गुड इवनिंग बेटा, very very good evening. Ma'am अब आप रोज लेक्चर करेंगे क्या? बेटा रोज तो मैं कह सकती हूँ आपको डेली यहाँ पर 11th की क्लास मिलेगी और शाम के सात बजे मिलेगी। यार क्या बात है, जोश तो तुम्हारे अंदर भी बहुत हाई लग रहा है। बहुत ही अच्छे बेटा, very good evening, very very good evening. बहुत मिस किया ओ मुस्कान, कोई बात नहीं बेटा, अब जो है ना ये मिस नहीं करोगे क्योंकि आपकी Ruchi Mam वापस आ गई हैं और आप लोगों का जो प्यार है वो मेरे साथ, मैं कह सकती हूँ ना यार, तुम लोग इतना प्यार करते हो ना, मतलब कि किसी और की कमी, किसी और चीज़ की कमी इतना फील होती ही नहीं है। बिल्कुल मैम टाइम टेबल शेयर कर दीजिए बेटा। टाइम टेबल तो बस आप ये मान लीजिए कि आपको रेगुलरली शाम के सात बजे क्लास मिलेगी। अभी बेटा जी आप, आप, अ, अभी के लिए इतना ही याद रखो बेटा। हाँ एग्जैक्टली बेटा, एग्जैक्टली ऑल सब्जेक्ट्स की क्लासेस यहीं पर ही होंगी। बच्चों एक बात और, अपने जितने भी दोस्त हैं उनको क्लास शेयर कर दो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे मुझे लगातार इंस्टाग्राम पे मैसेज कर रहे थे कि मैम क्लास नहीं दिख रही है। तो बेटा एक बार उन्हें प्लीज़ चैनल के बारे में बता दो, आपके जितने भी दोस्त हैं यार सबको बुला लो यार। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। सो, एक बार जल्दी से आ जाओ क्योंकि बच्चों आज हम लोग जो है ना इस क्लास में बच्चों पढ़ने वाले हैं कि आखिरकार Physics है क्या। बेटा देखो क्लास 11th का ये हमारा फर्स्ट चैप्टर है भौतिक जगत। और बच्चों ये चैप्टर चैप्टर नहीं है यार, पता नहीं क्यों मतलब मुझे ऐसा लगता है ना कि ये जो चैप्टर है ना बेटा, ये चैप्टर नहीं है, ये इमोशन है, ये प्यार है, और यहीं से हमारा प्यार एकदम डबल होने वाला है फिजिक्स को लेकर के। क्योंकि बच्चों आपको पता है ना कि Ruchi Mam कितनी ज़्यादा इमोशनल है और ये सब्जेक्ट भी बच्चों बहुत ही ज़्यादा इमोशंस वाला है, सम, जो है फील करने वाला है। तो गाइज एक बार कमेंट करके बता दो कि क्या तुम लोग फिजिक्स को फील करने के लिए तैयार हो। जल्दी से कमेंट करो, जल्दी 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 बेटा, जल्दी एक बार कमेंट करो बेटा। वेरी गुड इवनिंग आप सभी को, वेरी गुड इवनिंग। बिल्कुल बेटा, बिल्कुल बेटा, बिल्कुल डोंट वरी बेटा, डोंट वरी, आप बिल्कुल परेशान मत हो। हम लोग हर एक क्लास में बेसिक से एडवांस लेवल तक जाएंगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप जो है चीज़ों को समझ ना पाओ। मुझे पता है पहली पहली बार इलेवेंथ पढ़ रहे हो, सो डोंट वरी बेटा, आपकी ना मैं सारी बातों का, सारी परेशानियों का पूरा पूरा ध्यान रखूंगी। एक बार स्टार्ट कर दें क्लास को। क्या बात है यार, बहुत जोश दिख रहा है, बहुत जोश दिख रहा है तुम लोगों के अंदर, बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड लग रहे हो यार बच्चों। Really very love you, really very love you and so proud of you कि आप लोग इतने मन से पढ़ने के लिए तैयार हो। आप सभी के अंदर मुझे वही जोश वापस से दिख रहा है जो हमें क्लास टेंथ में एग्जाम टाइम पर दिखता था, वही एक्साइटमेंट दिख रहा है, उतनी ही लगन, उतनी ही प्यार से आप लोग क्लास करने के लिए तैयार हो। क्या बात है, क्या बात है। एक बार जल्दी थम्स अप कर दो, स्टार्ट कर देते हैं। बिल्कुल स्टार्ट कर देते हैं, स्टार्ट कर देते हैं, स्टार्ट कर देते हैं। बिल्कुल मैम पराठा खा लो बेटा, पराठे की याद मत दिलाओ, है ना। तुम लोगों ने मुझे बहुत परेशान किया, बहुत ज़्यादा क्लास टेंथ में परेशान किया, मैम पराठा खा लो, पराठा खा लो। अभी बिना पराठे की बात करेंगे, ठीक है। अभी सिर्फ और सिर्फ फिजिक्स के बारे में बेटा बात करेंगे। बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे बच्चों। तो ये हमारा पहला चैप्टर है, चैप्टर नंबर वन है भौतिक जगत। सबसे पहले सुन लो बेटा, बेसिक सी बात ये है कि जो भौतिक जगत चैप्टर है ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है। यानी कि बच्चों इस चैप्टर से आपको अभी आपके इंटरनल जो एग्जाम होने वाले हैं उसमें तो क्वेश्चन मिलेंगे, पर हम ये कह सकते हैं आपके कॉम्पिटेटिव लेवल पे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। पर बेटा ये जो चैप्टर है ना ये हमें फील दिलाता है, तो इसलिए भाई मैं तो फिजिक्स पढ़ाऊंगी, फर्स्ट चैप्टर ही पढ़ाऊंगी और तुम सबको भी पढ़ना पड़ेगा, है ना गाइस। चलो स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों लेक्चर नंबर वन है आज हमारा, डे वन, लेक्चर नंबर वन। बच्चों बहुत ज़्यादा मैं एक्साइटेड हो रही हूँ सीरियसली। चलो पढ़ते हैं, है ना, फिर क्लास के बीच में बातें तो करते ही रहेंगे। बच्चों सबसे पहला जो टॉपिक है, है ना, जो ये चैप्टर है, भैया ये लाइट काहे बंद कर रखी है, हैं? वाइट नहीं है भैया, ब्लैक पीपीटी है, बच्चों बच्चों की डिमांड है। हाँ क्या नहीं, लाइट रिफ्लेक्शन आएगा क्या? हैं चलो कोई बात नहीं भाई, गोरा दिखा देना बस, असल में इतने गोरे नहीं है तो क्या हुआ, है ना। बच्चों को प्रॉपर गोरा दिखना चाहिए ना। बहुत बढ़िया, चलो बच्चे स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं। बच्चों देखो, तो हमारा जो ये चैप्टर है ये हमें पूरी पूरी कहानी समझाएगा फिजिक्स के बारे में, समझ रहे हो बेटा? किसके बारे में बताएगा हमें ये बेटा जी? पूरा पूरा फिजिक्स के बारे में ही सारी की बातें हमें यहाँ पर पता चलने वाली हैं। अभी तक तुमने क्लास टेंथ में फिजिक्स को इतना ही जाना है कि हाँ भैया लाइट नाम की समथिंग चीज थी जिसको हमने पढ़ लिया। इसके बाद जो है हमने इलेक्ट्रिसिटी के बारे में कुछ पढ़ लिया कि हाँ भैया 440 वोल्ट का झटका लग गया। इसके बाद हमने ह्यूमन आई के बारे में पढ़ लिया, हमने magnetic effect of electric current के बारे में पढ़ लिया, लेकिन थोड़ा थोड़ा सा पढ़ा है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा पढ़ा है। बच्चों आज हम लोग ना क्या करने वाले हैं, आज हम लोग देखेंगे कि फिजिक्स कितनी फैली हुई है। फिजिक्स की दुनिया में तुम सबका स्वागत है। और फिजिक्स क्या है इसको समझने के पहले तुम सबको कुछ प्रश्नों के जवाब देने पड़ेंगे और तुम सबके सामने पोल आने वाला है। जल्दी से पहले क्वेश्चंस के जवाब दे दो, इसके बाद मैं पढ़ाना स्टार्ट करूंगी। बहुत ही बढ़िया। तो बच्चों सबसे फर्स्ट क्वेश्चन तुम्हारे सामने है, आकाश का रंग, आसमान का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? जल्दी से एक बार जल्दी से। मैम सस्पेंस मत बढ़ाओ यार, फिजिक्स ऐसी ही है। अभी तुम ना पहले तुम पढ़ो तो तुम्हें लगेगा अरे भैया ये सब्जेक्ट ही सस्पेंस वाला है। <laughs> वैसे सस्पेंस वाला सब्जेक्ट नहीं है, हमारे सस्पेंशन को दूर करता है ना, हमारा जो सस्पेंस है उसको खत्म कर देता है, ये सच्चाई बताता है ये, है ना। बहुत ही बढ़िया। आसमान का रंग नीला दिखाई देता है किसके कारण? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। और 65% बच्चों ने सही जवाब दिया है, यानी कि तुम सब लोग भूले तो नहीं हो यार। क्वेश्चन नंबर टू, पेड़ की पत्तियां या फिर पेड़ पौधे हमें हरे क्यों दिखाई देते हैं? सेब हमें रेड रेड क्यों दिखाई देता है? गुलाब हमें लाल क्यों दिखाई देता है? जल्दी गाइस, जल्दी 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 गाइस, जल्दी जल्दी जल्दी। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, ये बात ना तुम लोग सारे क्वेश्चन सही दे रहे हो, बिल्कुल सही जवाब option number B, very nice, बिल्कुल सही कहा। पेड़ की पत्तियां हरी दिखाई देती हैं क्योंकि इनसे परावर्तन होता है हरे रंग का, वेरी नाइस। आगे बढ़ेंगे, तारों के टिमटिमाने का कारण क्या है? फिजिक्स ने बच्चों पर्दा हटा दिया। Twinkle twinkle little star, how I wonder what you are, up above the world so high, like a diamond in the sky. पर फिजिक्स में पता चला कि तारे टिमटिमाते ना हैं, बिल्कुल तारे टिमटिमाते नहीं है कि हमें प्रतीत होते हैं। वेरी नाइस बच्चों, बिल्कुल सही कहा, वहां पर हो रहा होता है वायुमंडल अपवर्तन। Next question, so next and last question, सूर्य और तारों में अनंत ऊर्जा उत्पन्न होने का कारण क्या है? हम लोग सूर्य को भगवान की श्रेणी में रखते हैं, हमारे हिंदू जो है धर्म में सूर्य को भगवान माना गया है, पर हमें पता चला कि जो सूर्य है उसके अंदर इतनी एनर्जी आ कहाँ से रही है। फिजिक्स ने ही बताया कि भैया नाभिकीय संलयन हो रहा है। बहुत ही बढ़िया, नाभिकीय संलयन।
Very nice, very nice, very nice. सब बच्चों ये तो कुछ क्वेश्चंस थे जो हमने कर लिए। पप्पू भैया का बहुत जल्दी है जाने की, जाओ। <laughs> चलो अब बच्चों मैं और आप ही अकेले हैं यहाँ पर, है ना। वैसे आप अकेले तो नहीं हैं, इतने सारे बच्चे मेरे साथ हैं। सो स्टार्ट करते हैं बच्चों। बच्चों हमने क्लास सिक्स सेवन्थ एट्थ, सिक्स तो नहीं कह सकते हैं, बट हाँ सेवन्थ एट्थ नाइन्थ टेंथ, हमने इन छोटी छोटी क्लासेस में इतना जाना कि भैया हमारी जो है जो साइंस है वो तीन पार्ट्स में बटी है। साइंस हमारी तीन पार्ट्स में बटी हुई है। पहली है केमिस्ट्री यानी कि रसायन विज्ञान, दूसरी है बायोलॉजी यानी कि जीव विज्ञान, और तीसरी है भौतिक विज्ञान। हम इतना तो जानते हैं, इतना जानते हैं कि जो भौतिक विज्ञान है वो असल में विज्ञान की ही एक शाखा है। पर बच्चों सबसे पहली जो चीज़ है ना जो मैं तुम्हें सिखाना चाहती हूँ वो ये है, आखिरकार साइंस क्या है, आखिरकार विज्ञान क्या है। बच्चों विज्ञान शब्द का मतलब होता है टू नो, है ना, विशेष ज्ञान, है ना, किसी भी चीज के बारे में हमें विशेष ज्ञान। अच्छा आप खुद भी देख सकते हो, कभी कंपैरिजन करना अपना और जो है किसी ऐसे बच्चे का जिसको ज्यादा चीजें नहीं पता है, जो कम पढ़ा लिखा है, है ना, जिसने साइंस नहीं ली है, कभी खुद से कंपैरिजन करना। आपको पता है कि आखिरकार जो है सूर्य का प्रकाश सारी जगह एक एक समान कैसे बंट रहा है, आप जानते हैं, लेकिन वो नहीं जानता होगा। यानी कि बच्चों हमें विशेष ज्ञान तो है। सो बच्चों साइंस इज द सब्जेक्ट जिसमें हमें क्या होता है, विशेष ज्ञान होता है, है ना। बच्चों सो हमारा साइंस वर्ड है ये बेटा जी हमारा जो है किससे लिया गया है बेटा, जो हमारा साइंस शब्द है बेटा जी ये लैटिन भाषा की साइंटिया शब्द से लिया गया है। हाँ बेटा बिल्कुल सुनना, साइंटिया जो है शब्द से लिया गया है, उसका तात्पर्य होता है टू नो। बच्चों देखो, देखो जैसे हमारा हिस्ट्री सब्जेक्ट है, बिल्कुल बच्चों जैसे हमारा हिस्ट्री सब्जेक्ट है, अब भैया जो है झांसी की रानी ने जो है ये किला फतेह किया, अंग्रेजों से लड़ाई लड़ी। हिस्ट्री क्या है, जो चीज घटित हो गई वही आ गया सब्जेक्ट में, है ना। ज्योग्राफी क्या है कि भैया हमारा जो है भारत कितने क्षेत्र तक फैला हुआ है, पूरा जो संसार है उसमें कितना, कौन सा भाग जो है अमेरिका कितनी दूर फैला हुआ है, और जो है ऑस्ट्रेलिया कितना छोटा द्वीप है कि बड़ा द्वीप है। तो बच्चों हम लोग ज्योग्राफी में ये सारी चीजें पढ़ते हैं। पर साइंस में क्या है, साइंस में हम लोग चीजों को जानते हैं, है ना। हम लोगों को पता है कि आखिरकार जो है दूध में जैसे ही हमने क्या करा, दूध में जैसे ही दही डाला तो दही आखिरकार जमा कैसे, है ना। तो यानी कि बच्चों जो साइंस है उसमें हम लोग क्या करें, चीजों को ज्ञान जान रहे हैं, पहली चीज। बच्चों सेकंड बात क्या है, अब सेकंड आते हैं भौतिक विज्ञान पर आते हैं कि आखिरकार भौतिकी क्या है, व्हाट इज physics. यहां तक क्लियर है वेरी नाइस बच्चों, मजा आ रहा है। देखो यार, आज की जो क्लास है ना उसको सिलेबस जैसे मत लेना, है ना बेटा। हम लोग सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर चीजों को फील करने वाले हैं, समझने वाले हैं, है ना बेटा। बिल्कुल जो है मजे से पढ़ना है ना, बहुत ही बढ़िया। बच्चों अब समझते हैं कि आखिरकार भौतिकी क्या है। तो जरा यहाँ पर आओ बच्चों, प्राचीन काल से जो हमारा भौतिक शब्द है वो संस्कृत में और वेदों में प्रयोग किया गया है। अगर कभी आपने श्री कृष्ण जी के वचन सुने हो तो वो कहते हैं कि ये भौतिक संसार, ये भौतिक वस्तुएं, कभी आपने भौतिक शब्द जरूर सुना होगा। हाँ बिल्कुल, श्री कृष्ण जी कभी गीता के वचन सुनो, महाभारत कभी सुनो, तो वहां पर भौतिक शब्द का प्रयोग हुआ है। और बेटा भौतिक का मतलब होता है क्या पता है? प्रकृति। भौतिक का मतलब क्या है? भौतिक शब्द का बेटा मतलब ही है प्रकृति। प्रकृति में जितनी भी चीजें हो रही हैं। अब फिर से सुनना बच्चों, जो हमारा Physics शब्द है, अब आप कहोगे मैम भौतिकी का मतलब तो समझ में आ गया, पर हम इसे Physics क्यों कहते हैं या फिर Physics ही हमने यहाँ पर वर्ड क्यों चूज किया? बिल्कुल सही बात है बच्चों, जो Physics वर्ड है ये ग्रीक शब्द फ्यूसिस से लिया गया है। किससे? फ्यूसिस से। बिल्कुल बेटा, फ्यूसिस का मतलब होता है प्रकृति। बेटा फ्यूसिस का मतलब क्या होता है? नेचर। यानी कि बच्चों, यानी कि जो हमारी Physics है ना, उसमें हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं बेटा? Physics में हम लोग ये पढ़ते हैं हमारे आसपास जितनी भी चीजें हो रही हैं उनके पीछे की जो है लॉजिक को समझते हैं, आखिरकार क्यों और कैसे। तो बच्चों इसी के लिए मैं Physics के लिए एक छोटी सी शायरी लेके आई हूँ, अगर आप कहो तो मैं सुनाना चाहूंगी। जल्दी एक बार कमेंट करो, Physics के लिए मैं एक छोटी सी शायरी लेकर के आई हूँ, जल्दी आप कहो तो मैं सुनाती हूँ, जल्दी। हाँ बिल्कुल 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 सुना दूं पक्का? चलो। तो वो आसमान में इंद्रधनुष का बनना, बचपन में वो झूला झूलना, वो स्विच ऑन करते ही पंखे का चल जाना, वो मिरर में देख करके खुद को सजाना, वो बारिश की बूंदों का, है ना, वो बारिश की बूंदों का पृथ्वी पर गोल गोल पड़ना, वो रेड गुलाब का, वो लाल गुलाब का लाल दिखाई देना, वो स्विच ऑन करते ही वॉशिंग मशीन का चलना, समुद्र में ज्वार और भाटा का आना, हमारा जो है सूर्य सुबह और शाम को लाल दिखाई पड़ना, स्वच्छ आकाश का रंग नीला दिखाई देना, वो सूर्य के चारों ओर ग्रहों का, वो सूर्य के चारों ओर ग्रहों का घूमना, वो हमने केतली को जैसे ही, हमने जैसे ही चाय की केतली को वायुमंडल में रखा, हमारी चाय का ठंडा पड़ना, वो गैस ऑन करते ही बर, जो हमारा बर्तन है उसका गर्म होना, वो हमारी ट्रेन का छुक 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 चलना, वो सैटेलाइट का लॉन्च करना, वो रॉकेट का चलना, इंद्रधनुष का बनना, तुम्हारा हमें देख पाना, मेरे लेक्चर तुम्हारे तक पहुंचना, वो छोटा से छोटे से फोन से छोटे से फोन से पूरी दुनिया में बातें कर लेना, ये सब कुछ क्या है? ये सब कुछ बच्चों Physics है। ये सब कुछ क्या है? Physics है। <laughs> ये सब कुछ क्या है? ये सब कुछ क्या है? ये सब कुछ Physics है। आ गया मजा, आ गया स्वाद, आ गया बिल्कुल। अब बच्चों इसी बात को हम लोग समझते हैं, ठीक है। तो बच्चों देखो, मैंने ना अपने इन्हीं शब्दों में तुम्हें काफी कुछ बता दिया है वैसे तो। चलो आ जाओ, बिल्कुल बिल्कुल। <laughs> अब बच्चों मैं बताती हूँ आपको, मजा आ गया, पक्का मजा आ गया। Physics सीख ली तुम लोगों ने, Physics सीख ली तुम लोगों ने तो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब बच्चों मैं तुम्हें बताती हूँ आखिरकार हमारा जो Physics सब्जेक्ट है उससे मुझे इतना प्यार क्यों है, या फिर तुम्हें इतना प्यार Physics से क्यों होना चाहिए। उसका रीज़न है बच्चों, Physics हमें रीज़न देती है, है ना, भौतिकी हमें रीज़न देती है। बच्चों देखो, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि भौतिकी में हम लोग कुछ भी अलग से नहीं पढ़ते हैं। भौतिकी में बच्चों ऐसा कुछ भी नहीं है कि हाँ कोई भी घटना घटित हो गई तो वो Physics बन गई, नहीं बच्चों, भौतिकी में हम लोग नेचर में जितनी भी चीज़ें हो रही हैं उनको जानने की कोशिश करते हैं। बच्चों फिर से सुनिएगा, बच्चों फिर से सुनिएगा, फिर से सुनिएगा बच्चों, अब मैं जो बताने वाली हूँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा बच्चों इंपॉर्टेंट है। बच्चों Physics में हम लोग जवाब ढूंढते हैं किसका, हाउ और वाई का। पहले तो ना मुझे वाई ऊपर लिखना चाहिए और फिर हाउ लिखना चाहिए। बच्चों वाई प्लस how, फिर से सुनना बच्चों, फिर से सुनना। Physics में हम लोग क्या करते हैं बच्चों, Physics में हम लोग वाई और हाउ का जवाब ढूंढते हैं, यानी कि क्यों और कैसे, क्यों और कैसे। बच्चों फिर से सुनना, क्यों और कैसे ढूंढते हैं। हम शीशे में खुद को क्यों देख पा रहे हैं, तालाब में हमें अपनी झलक क्यों दिखाई दे रही है, आसमान में जो है हमारा बारिश होने के बाद इंद्रधनुष क्यों बन रहा है, हम झूला कैसे झूल पा रहे हैं, हमने तो धक्का आगे की ओर दिया था, हम फिर उतनी ही तेजी से पीछे की ओर कैसे गए। स्विच ऑन करते ही हमने क्या करा, बल्ब जला लिया, हमको इसके पीछे ही कहानी पता है, है ना। बच्चों देखो, हमारे जो है समुद्र में ज्वार और भाटा क्यों आ रहा है, है ना, समुद्र में ज्वार और भाटा क्यों आ रहा है। तो बच्चों देखो, सबसे पहली चीज तो ये है कि हम लोग क्या करते हैं बच्चों, क्यों ढूंढते हैं, आखिर ये क्यों हो रहा है। रेड गुलाब, गुलाब जो है मैं रेड क्यों दिख रहा है बच्चों? देखो हमारा जो ह्यूमन, देखो पता है तुम्हें इंसान बाकी जानवरों से क्यों अलग है? क्योंकि हम लोग ना क्यूरियस हैं, हम लोग चीज़ों को ना जानने की क्षमता रखते हैं। बिल्कुल हम लोग ना चीज़ों को जानने की एक ललक है, हम लोग जिज्ञासु हैं। और जो, जो बच्चा क्यूरियस है ना, जो बच्चा जानना चाहता है, उसके लिए ही ये सब्जेक्ट है। अब बच्चों हम लोग किसको जान रहे हैं? हमारे नेचर में, फिर से बच्चों सुनना, हमारे नेचर में जितनी भी चीजें घटित हो रही हैं, प्रकृति में जितनी भी चीजें घटित हो रही हैं, उनके पीछे का ही क्यों और कैसे हम लोग स्टडी करते हैं, किसमें? हमारे भौतिक विज्ञान के सब्जेक्ट में। यानी कि physics is devoted to nature. बच्चों फिर से सुनना, physics is denoted, devoted, sorry denoted नहीं, physics is devoted to हमारी नेचर। यानी कि जो हमारी भौतिकी है वो पूरी तरह से समर्पित है किसको? नेचर को। नेचर में क्या हो रहा है, नेचर में ये क्यों हो रहा है और कैसे हो रहा है, इसको ही हम लोग जानने की कोशिश करते हैं किसमें? भौतिकी में। बच्चों अब आपको बताते हैं फिजिक्स के बारे में और बहुत ही इंटरेस्टिंग बात। देखो बच्चों बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जैसे बच्चों अब यार देखो हमारे समुद्र में ज्वार और भाटा आता है, ये हमने देखा, ये हमने केवल देखा। अब केमिस्ट्री वाले देख के चले गए, बायोलॉजी वाले देख के चले गए, हिस्ट्री वाले देख के चले गए, ठीक है। लेकिन बच्चों अब जो फिजिक्स वाले वो क्या कहेंगे, आखिरकार ये क्यों हो रहा है? अच्छा क्यों का पता चल गया हमें, क्यों का हमें पता चल गया कि हाँ जो है चंद्रमा और जो है पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण शक्तियां हैं। अब कैसे हो रहा है आखिरकार, कैसे? यानी कि जो है हमें पता चला कि भैया अच्छा ऐसा हो रहा है, जब डिस्टेंस परिवर्तित हो रही है तो यहाँ पर फोर्स का कुछ चक्कर है। ज्यादा टफ नहीं जाते हैं, सिंपल से सोचो। मैंने कप को फेंका, अब ये कप नीचे क्यों गिरा? तो हमें पता चला अच्छा यहाँ पर जो है पृथ्वी बल लगा रही है। कैसे बल लगा रही है? तो हमें पता चला कि जो हमारी धरती है उसका द्रव्यमान इतना ज्यादा है कि वो इतना ज्यादा फोर्स लगा सकती है कि हमें चीजें क्या दिख रही हैं, हमें चीजें जो है पृथ्वी की ओर आकर्षित होती हुई नजर आ रही हैं। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड बच्चों, वेरी गुड। वैसे ही बच्चों आसमान का रंग सुबह और शाम लाल क्यों दिखाई देता है, लाल क्यों दिखाई देता है? तो हमें पता चला कि यहाँ पर प्रकाश बिखर रहा है। उस घटना को हमने नाम दे दिया, उस घटना को हमने नाम क्या दिया? प्रकाश का प्रकीर्णन। कैसे हो रहा है? तो हमें पता चला कि हमारे वायुमंडल में जो छोटे-छोटे से कण हैं वो क्या कर रहे हैं, प्रकाश को, बेटा प्रकाश को क्या कर रहे हैं, बिखेर रहे हैं। अब बच्चों इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कि फिजिक्स हमारी क्या दिखाती है बेटा, फिजिक्स हमारी फ्यूचर दिखाती है। बच्चों फिर से सुनना, इसके बाद बच्चों हम लोग बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट बातें करने वाले हैं जो तुम्हारे बुक में दी हुई हैं। फिर से बच्चों सुनना, यानी कि बच्चों हमें क्या मिला, हमें जो है वाई, हिंदी में लिखते हैं हम लोग, हिंदी मीडियम वाले हैं, हिंदी लिखेंगे। हमें बच्चों क्यों और कैसे का जवाब मिल गया। अब बच्चों हमने क्या किया, इसमें मैथ्स लगा दी। बच्चों फिर से सुनना बेटा, फिर से सुनना, हमने इसमें क्या करा, आपको पता है कि जो हमारी भौतिकी है वो बिना गणित के अधूरी है। और बच्चों जो हमारी मैथ्स है ना, ये मैथ्स ही थोड़ी सी डिफिकल्ट बना देती है क्लास 11 की फिजिक्स को। अब बच्चों हम ना सोचने वाली बात है कि आखिरकार हमने मैथ्स इसमें घुसाई क्यों, है ना, हमने फिजिक्स में मैथ्स क्यों लेकर के आ गया। बेटा कोई बात नहीं, अभी बुक नहीं है, बुक की कोई जरूरत नहीं है, वैसे भी बुक में अभी कुछ समझ में नहीं आएगा, खुद से पढ़ने बैठोगे बेटा कुछ समझ नहीं आएगा, कुछ समझ में आएगा ही नहीं, है ना। सिर्फ और सिर्फ अगर अभी पढ़ोगे, मेरी बात को सुनोगे तो बेटा जी बहुत कुछ समझ में आ जाएगा, है ना। बहुत ही बढ़िया। हाँ बेटा ऐप पे भी क्लास चल रही है, पहले बताओ यहां तक समझ में आ रहा है? Exactly, maths plus theory equals to physics, बहुत ही बढ़िया। अब बच्चों सोचने वाली बात यह है कि आखिरकार हमने मैथ्स लेकर के बीच में क्यों आए। बच्चों उसका रीजन है, देखो एक तो हमने सिद्धांत दे दिया, ठीक है बच्चों, मैथ्स में हमने, फिजिक्स में हमें लॉ तो मिल गए, अब हमें क्या करना था बेटा, उनको जो है हमें प्रूफ करना था, मैथ्स, मैथ्स के थ्रू प्रूफ करना था। तो बच्चों हमने क्या किया, जैसे ही फिजिक्स में मैथ्स लगाई, जैसे ही बेटा फिजिक्स में मैथ्स लगाई बच्चों, वैसे ही क्या मिल गया, सोचो सोचो क्या मिलेगा, अरे भैया फार्मूला मिल जाएगा, फॉर्मूला मिल जाएगा। इतना हमें पता है कि अगर जो है लंबाई बढ़ा दी तार का प्रतिरोध बढ़ जाएगा। अब बच्चों हमें क्या मिल गया, यहाँ से फॉर्मूला भी हमारे पास है, R equals to rho L upon A, जिससे पता चल रहा है हाँ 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 रेजिस्टेंस जो है लंबाई के साथ बढ़ जाता है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। फिजिक्स के जैसे ही हमने फिजिक्स की थ्योरी में क्यों और कैसे के साथ मैथ्स लगा दी, वैसे ही हमें क्या मिल गया, फॉर्मूला मिल गया। अब बच्चों देखो, फॉर्मूला हमें कुछ अलग नहीं बताता, फॉर्मूला हमें वही बताता है। देखो ऐसा नहीं है कि थ्योरी कुछ और कह रही है, फॉर्मूला कुछ और कह रहा है, नहीं बेटा, थ्योरी में जो हमारी थ्योरी है उसी को हमने क्या किया, मैथ्स के थ्रू प्रूफ कर दिया कि क्या हम लोग सच में ऐसा ही कर रहे हैं, क्या ये सच में बात गणित के थ्रू प्रूफ हो पा रही है। अच्छा, फॉर्मूले बनाने की नीड क्यों पड़ी? बिल्कुल बेटा, बिल्कुल बेटा, फॉर्मूले बनाने की नीड क्यों पड़ी? क्योंकि बच्चों हमें फ्यूचर देखना था। बेटा फिजिक्स हमारी फ्यूचर दिखाती है, बिल्कुल बेटा फिजिक्स हमारी फ्यूचर दिखाती है। पता है कैसे? देखो बच्चों हमें पता है, आप खुद सोचो नाइन्थ में तुमने क्वेश्चन सॉल्व करे होंगे, अगर कोई ट्रेन, अगर कोई ट्रेन विरामावस्था से स्टेशन से जो है चलना प्रारंभ करती है और वो प्रति, और वो प्रति सेकंड 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर की त्वरण से चल रही हो, तो अगले 20 सेकंड में ट्रेन का जो है चाल क्या होगी, या फिर अगले 20 सेकंड में ट्रेन का वेग क्या होगा, बताओ, तुम निकाल सकते हो? बिल्कुल सही कहा रॉयल विष्णु।
Very good, very good, very good, very good, very good, very good. यानी कि बच्चों हम लोग क्या करेंगे बेटा, हम लोग न्यूटन के क्या लगाएंगे, इक्वेशन लगाएंगे। इक्वेशन ऑफ मोशन जैसे ही लगाएंगे, गति के समीकरण बच्चों जैसे ही हम लगा देंगे वैसे ही बच्चों क्या होगा, हम फ्यूचर देख पाएंगे। बेटा आपको पता होगा ना कि देखो जो हमारे ये आ, मैं कह सकती हूँ सैटेलाइट्स होते हैं। अच्छा पहले एक बात बताओ, मिशन मंगल मूवी कितने बच्चों ने देखी? जल्दी कमेंट करो, जल्दी जल्दी जल्दी। बेटा मिशन मंगल मूवी कितने बच्चों ने देखी है? जल्दी जल्दी जल्दी। बेटा कोई बात नहीं बबीता, जस्ट अभी समझ में आ जाएगा, क्योंकि हम लोग आज की क्लास में फिजिक्स को फील कर रहे हैं, तो हर मोमेंट पे जब भी तुम आओगे फिजिक्स फील हो जाएगी। नहीं देखी? देखिए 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 देखिए। अरे यार जोश क्यों नहीं दिख रहा? कमेंट्स में जोश दिखना चाहिए। मैं तुम लोगों के कमेंट्स ज्यादा इसलिए नहीं पढ़ रही हूँ क्योंकि यार अभी हम लोग ज्यादा पढ़ेंगे ना तो फिर मतलब कि मैं डिस्टर्ब नहीं होना चाहती हूँ ना कि मतलब कि यार तुम्हारे जो है जवाब जो है क्वेश्चंस के मैं दूंगी, क्लास के एंड में दूंगी। नहीं देखी, नहीं देखी, नहीं देखी, कोई बात नहीं, मैं बताती हूँ। न्यूज़ पेपर ने तो पढ़ा होगा ना विक्रम लैंडर के बारे में, याद करो बच्चों, बहुत ही चर्चा का विषय था, बहुत ही चर्चा का विषय था, हर घर तक गांव-गांव के लोग जानते थे कि विक्रम लैंडर क्या है। तो बच्चों विक्रम लैंडर एक सैटेलाइट थी ना बेसिकली, उसको हम लोग लॉन्च कर रहे थे। तो बच्चों बाकी जो है जितनी भी हमारी सैटेलाइट्स होती हैं उन सबको हम लोग क्या करते हैं बेटा जी, अंतरिक्ष में भेजते हैं, है ना। और आपको पता है कि आज इंटरनेट चल पा रहा है क्योंकि सैटेलाइट्स की वजह से ही चल रहा है। अगर सैटेलाइट्स काम करना बंद कर दें या फिर सैटेलाइट्स अगर होती ही नहीं तो क्या आज इंटरनेट होता? क्या आज तुम मुझे देख पाते? क्या आज हम लोग इतना आगे बढ़ पाते? नहीं बढ़ पाते, बिल्कुल नहीं बढ़ पाते, नहीं बढ़ पाते। अब बच्चों यार तुम ये बताओ, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग बच्चों ये पता लगा लेते हैं कि अच्छा हमें इतने फ्यूल की ज़रूरत पड़ेगी, जब हम रॉकेट को लॉन्च करेंगे तो हमें इतने फ्यूल की ज़रूरत पड़ेगी, इस मोमेंट पे इतना फ्यूल खर्च हो चुका होगा, है ना, सात घंटे के बाद जो है इतना फ्यूल बचेगा। अब ये बेटा बात किसकी है, अगले सात घंटे की बात है, ये भविष्य की बात है, ये फ्यूचर की बात है। पर हमें कैसे पता चले, ये फ्यूचर की बात को हमें कैसे पता चल गया? क्योंकि बेटा हमने क्या किया, हमने जो है फॉर्मूले लगाए, हमने मैथ्स लगाई और उससे हमने क्या कर दिया, फ्यूचर पता लगा लिया। हमें ये पता हो जाता है कि अगर हमारी ट्रेन इतनी रफ्तार से दिल्ली से चलेगी तो कानपुर इतने घंटे में पहुंच जाएगी। है बात कि नहीं? अरे पबजी तो खेले हो, पबजी खेले हो कि नहीं खेले हो? पबजी में तो पता होता है कि अगर हम ये ये वाली गन लेंगे, अगर इससे हमने निशाना लगाया तो ये आदमी नहीं मरेगा, अगर हम ये वाली गन ले ले इस एंगल पे मारे तो क्या होगा, ये आदमी मर जाएगा। तो ये क्या है, फ्यूचर की तो बात है। अब हमें क्या पता है, हमें पता है कि यार यही गन लेंगे, हमें पता होता है कि जो ये गन है इसकी रेंज इतनी दूर तक है, इतनी दूर से अगर दुश्मन दिख गया तो उसको मार गिराएंगे। भविष्य की बात है। एग्जैक्टली बच्चे, एग्जैक्टली। तो बच्चों सबसे पहली चीज कि फिजिक्स बच्चों क्या करती है, जितनी, अब देखो यहाँ पे डेफिनेशन पढ़ो, डेफिनेशन पढ़ो, यही डेफिनेशन लिखी हुई है कि नेचर में जितनी भी हमारे पास चीजें हैं उन सबको हम लोग क्या कर रहे हैं, उन सबके पीछे का क्यों और कैसा ढूंढ रहे हैं, उसका जवाब हमें इस सब्जेक्ट में मिलता है, इस सब्जेक्ट में हम ढूंढते हैं बच्चों। साथ ही साथ साथ ही साथ हम लोग जब मैथ्स लगा देते हैं तो वो फॉर्मूला बन जाता है, फॉर्मूले के थ्रू हम लोग भविष्य को देख सकते हैं। बच्चों फिर से सुनना, यहाँ पर डेफिनेशन क्या लिखी है कि भौतिक विज्ञान विज्ञान की वह शाखा है, विज्ञान की वह ब्रांच है जो प्रकृति और प्राकृतिक घटनाओं की व्याख्या करती है। बिल्कुल बेटा जी, the branch of science which is devoted to the study of nature. पहले जल्दी ये बताओ, Physics फील हो गई? अपने आसपास फील करो, रिकॉर्डेड क्लास नहीं है, I S motivation, अफवाह ना फैलाइए, ऐसे ही बच्चे अफवाह फैलाते हैं। बेटा नोट मत करो, अभी नोट मत करो, इतना कुछ नोट करने के लिए नहीं है, बस फील करने वाली बात है। अगर फील हो गया होगा, समझ में आ गया होगा तो नोट की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। नोट नहीं करना भाई, दिमाग में यहाँ दिल पे नोट करना है Physics को। <laughs> बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, मजा आ गया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो मैम मजा मजा आ गया, मैम मजा आ गया, बहुत बढ़िया। बस यही मजे के मजे के साथ पढ़ना है, यही मजा तो Physics दिलाती है। एवरीथिंग इज Physics. एग्जैक्टली मैं खड़ी हूँ Physics है, मैं बोर्ड पे लिख पा रही हूँ Physics है, तुम मुझे देख पा रहे हो Physics है, मुझे चीजें सुनाई दे रही हैं, तुम्हारी मम्मी चिल्ला रही है, ओए क्या कर रहे हो, टीवी बंद करो, चुपचाप पढ़ना शुरू करो, काहे फोन चला रहे हो, मम्मी की आवाज तुम्हारे कानों तक आई, ये भी Physics है, है ना। मम्मी मम्मी तुम्हारी बेल्ट से पिटाई कर रही है ना, तुम्हें पता है मम्मी ने ज्यादा तेजी से अगर ज्यादा फोर्स लगाया तो तुम्हारे छप जाएंगी उंगलियां, है ना, छप जाएंगी। Physics है, ईच एंड एवरीथिंग क्या है बच्चों, Physics है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चलो आगे बढ़ते हैं बच्चों, अब बात करते हैं कि फादर कौन है हमारे, है ना। अब भैया अगर Physics को इतना जान लिया है तो फादर को भी जानना पड़ेगा। Who is the father of physics? बच्चों यहाँ पर तुम्हें तीन नाम देखने को मिलेंगे। बिल्कुल यहाँ बच्चों तुम्हें तीन नाम देखने को मिलेंगे। बच्चों देखो यहाँ मैं पहले तीनों नाम लिख रही हूँ, पहले एक काम करो, रुको रुको रुको, पहले तुम कमेंट करो कि आज तक तुम्हें कितने फादर पता हैं, तुम्हें कौन सा फादर पता है, जल्दी कमेंट करो, पहले जल्दी कमेंट करो भाई, कमेंट करो, comment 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 comment. बेटा अरस्तु हमारे जो है ना वनस्पति विज्ञान के जो है वो थे, सॉरी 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 जीव विज्ञान, जीव विज्ञान, जीव विज्ञान, जीव जंतु विज्ञान, सॉरी जंतु विज्ञान के अरस्तु हैं और वनस्पति विज्ञान के थियोफ्रेस्टस हैं। तो अरस्तु हमारे जो है जंतु विज्ञान के जनक हैं, ना कि जो है यहाँ पर Physics के जनक हैं, ठीक है, गलती यहाँ पर मत करो, ठीक है। चलो लिखो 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 लिखो, हम यहाँ पर तीन आदमी लिखने वाले हैं। वैसे तुम लोगों को आइडिया तो लग ही गया होगा, स्टार्टिंग का वर्ड तो हमने यहाँ पर लिख ही दिया था। बिल्कुल चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, बिल्कुल हाँ। Physics का चक्कर बाबू भैया, Physics का चक्कर, बहुत बढ़िया। बच्चों देखो गैलीलियो जो है ना, अगर मैं, अगर मुझसे कोई पूछे या अगर मुझे किसी को बताना हो तो मैं गैलीलियो को ही बताऊंगी। और बच्चों बहुत सारी बुक्स में ऑथेंटिक नाम इन्हीं का लिखा हुआ है कि भैया जो गैलीलियो हैं वही हमारे Physics के फादर हैं। उसका रीज़न भी है बच्चों। और तुम्हें पता है कि Physics का फादर उन्हें कब माना गया? जब बेचारे वो मर के चले गए, उनकी मृत्यु के पश्चात। एग्जैक्टली बच्चों उस टाइम पर बेटा जी बहुत ही ज्यादा लोग जो है ना कैसे थे, और धर्म के बारे में बात करते थे। बेटा लोगों को जो है ना बिल्कुल ही मतलब नहीं था, वो रूढ़ीवादी जो चीज नहीं होती है कि हाँ सुबह उठते ही जो है भगवान को, सूर्य को नमस्कार करना है, सूर्य देव हैं, ये देवता हैं, ब्रह्मांड का जो निर्माण है वो हमारे जो है किसने किया है, ब्रह्मदेव ने किया है। पर बच्चों Physics बताती है कि बिग बैंग थ्योरी नाम की चीज है जिससे ब्रह्मांड का जो है क्या हुआ, निर्माण हुआ है। यहाँ पर बेटा गैलीलियो के पास आते हैं तो बच्चों स्टार्टिंग में लोगों को लगता था कि हमारी जो पृथ्वी है वो क्या है, स्टेबल है। बेटा हमारी जो पृथ्वी है वो क्या है, स्थिर है, रुकी हुई है। जितने भी ग्रह हैं, चाहे वो सूर्य हो, चाहे हम लोगों को इतना पता था लोगों को कि हाँ कुछ और भी चीजें हो सकती हैं ब्रह्मांड में, कुछ और भी पृथ्वी जैसे, सूर्य जैसे और चीजें होंगी, क्योंकि लोगों को तारों को भैया, तारों को देख करके भी यही लगता था। तो उन्हें ये लगता था कि जो हमारी पृथ्वी है वो स्थिर है, सूर्य पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा है। पर गैलीलियो वाज द वन, बच्चों बिल्कुल बेटा गैलीलियो सबसे पहले थे जिन्होंने बेटा जी इस बात का खंडन किया कि नहीं, सूर्य जो है वो स्थिर है, पृथ्वी सारे चक्कर लगा रही है, पृथ्वी के जैसे बहुत ग्रह हैं, पृथ्वी अकेली नहीं है। बिल्कुल। और बच्चों गैलीलियो ने जो है ना किसका आविष्कार किया था, टेलीस्कोप का आविष्कार किया था, दूरदर्शी का आविष्कार भी किया था। बेटा इनको जो है ना ग्रहों के बारे में बहुत ज़्यादा जानने की रुचि थी, बहुत इंटरेस्ट था इन्हें ग्रहों में, है ना। तो बेटा उसको देखने के लिए इन्होंने बेटा जी क्या किया, टेलीस्कोप का भी आविष्कार कर दिया। बिल्कुल। अब बच्चों बात आती है न्यूटन साहब की। न्यूटन न्यूटन चचा हर जगह है। न्यूटन चचा ने इतना काम किया है ना, इतना योगदान दिया है Physics में, यहाँ पर मैं लिख दूंगी तो बेटा जी बोर्ड भर जाएगा। देखो न्यूटन सर सबसे पहले इन्होंने क्या बताया, गति के बारे में चीजें बताई, आखिरकार चीज मूव कैसे कर पा रही है, हम धरती पर चल कैसे पा रहे हैं, बैट से बल्ला मारा जो है, सॉरी बैट बैट से बॉल को मारा कैसे आगे गई, है ना। उसके बाद बच्चों न्यूटन सर ने सब बता दिया कि पानी में गिरते हैं तो चोट नहीं लगती है, धरती पर गिरते हैं तो हमारे हाथ पैर टूट जाते हैं। न्यूटन सर के ही नियम की बेटा वजह से हमें सारी चीजें पता चली कि आखिरकार जो है अगर हम साइकिल को, साइकिल से अगर हमारी किसी से भिड़ जाती है, पत्थर से भिड़ गई तो बच्चा हम उछल के गिर जाते हैं। न्यूटन सर की वजह से ही हमें पता चला कि जैसे ही पेड़ को हिलाया वैसे ही क्या हुआ, पेड़ पत्तियां हमारी गिर गई, हाँ सॉरी जो हमारी पत्तियां हैं वो झड़ गई, हमारे जो फल हैं वो बिल्कुल गिर गए। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया।
बिल्कुल सही कहा बच्चों। तो यानी बेटा न्यूटन की वजह से ही गति के बारे में हमें चीजें पता चली। बेटा सेकेंड चीज, न्यूटन सर ने गुरुत्वाकर्षण की खोज करी। बेटा जी न्यूटन ही पहले व्यक्ति थे जिन्होंने बताया, बिल्कुल न्यूटन ही पहला व्यक्ति था जिन्होंने ये बताया कि अरे भैया जो हमारा सूर्य है ना, सूर्य के सूर्य के चारों ओर पृथ्वी किस कारण से गति कर रही है, काहे हम लोग चंद्रमा को मामा कहते हैं, काहे कि जो चंद्रमा है वो क्या है, हमारा प्राकृतिक उपग्रह है, किस कारण से पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा जुड़ा हुआ है। न्यूटन सर की वजह से ही पता चला कि हम लोगों को जितनी भी चीजें हैं ऊपर फेंकोगे तो नीचे काहे गिरती हैं। बिल्कुल वेरी गुड बेटा, very good very good very good. अरे रुको भैया रुको जरा, सब्र करो सब्र करो सब्र करो। अरे न्यूटन सर ने लाइट को भी नहीं छोड़ा, न्यूटन सर ने लाइट को भी नहीं छोड़ा। इन्होंने ये भी बता दिया कि जो सूर्य का प्रकाश है वो सात रंगों से मिलकर बना है। बिल्कुल बच्चों देखो यार, जो न्यूटन सर थे उनका प्रकाश में कोई इंटरेस्ट नहीं था, है ना। वो तो अपने जो है ब्रह्मांड के बारे में, गुरुत्वाकर्षण के बारे में, गतियों के बारे में ही लगे रहे, लगे थे। लेकिन हुआ ये कि बेटा जी अब चूंकि उन्हें ग्रहों के बारे में जानना था, गुरुत्वाकर्षण के बारे में वो स्टडी कर रहे थे, रिसर्च कर रहे थे, नियम दे रहे थे। बच्चों हुआ ये कि वो टेलीस्कोप से देख रहे थे, है ना, छोटी सी स्टोरी है बच्चों, वो टेलीस्कोप से देख रहे थे। अब बेटा हुआ ये कि उन्हें ना हल्का सा जो है, अब टेलीस्कोप में क्या लगा रहता है, लेंस लगा रहता है, उन्हें हल्का सा प्रकाश दिखाई दिया, प्रकाश में हल्का सा रंग दिखाई दिया, है ना। ऑब्वियस सी बात है कि टेलीस्कोप से जब देख रहे होंगे तो बेटा जी लेंस के किनारों पर उन्हें हल्के से रंग दिखाई दिए। अब बेटा जिन्होंने लेंस को वापस से साफ किया, है ना, अब उनका दिमाग बड़ा झन्ना गया कि यार ये रंग कहाँ से निकल के आ रहे हैं, हमारी लेंस में तो कुछ दिक्कत है नहीं, है ना। अब बच्चों जब उन्होंने बहुत रिसर्च करी तब पता चला कि अरे ये रंग तो हमारे सूर्य के प्रकाश में मौजूद है। वेरी गुड बच्चों, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। यानी कि बच्चों जो न्यूटन सर हैं, इनका भौतिकी में जो योगदान है, जो फिजिक्स में योगदान है, इसकी वजह से बच्चों हम लोग इन्हें फादर ऑफ फिजिक्स बोलते हैं। कई कई जगह बेटा न्यूटन सर को भी फादर ऑफ फिजिक्स बोलते हैं। अब यार एक बात बताओ, कोई इंसान ने अपना जीवन लगा दिया, इतने सारे तुम्हें नियम दे दिए, इतना हमें सिलेबस दे दिया, अब तुम सबको तो नहीं पसंद होंगे, ना ही हमको पसंद है, है ना, इतना सारा सिलेबस दे दिया तो बेटा फादर बोलना तो बनता ही है, है ना। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। अब बच्चों आ जाओ आइंस्टीन के बारे में। बेटा आपने फेमस इक्वेशन तो बहुत जगह देखी होगी, कई जगह कॉपियों के ऊपर लिखा होता है E बराबर एम सी स्क्वायर। जितनी ये छोटी इक्वेशन है उतनी ही ज्यादा बेटा जी ये खतरनाक है, उतनी ही हम कह सकते हैं बेटा जी उतनी ही ज्यादा ये टिपिकल है, जितनी ये देखने में बहुत आसान लग रही है। E बराबर एम सी स्क्वायर है ना।
अब बच्चों ये इक्वेशन किसने दी? आइंस्टीन ने दी। ये इक्वेशन क्या बताती है इसके बारे में आगे बताऊंगी, अभी नहीं बता रही हूँ, है ना। फिर से सुनो बेटा, अब आइंस्टीन को भौतिकी का फादर नहीं बोलते हैं, फिर से सुनना बेटा, आइंस्टीन को भौतिकी का फादर नहीं बोलते हैं, इन्हें आधुनिक भौतिकी का बेटा, आधुनिक भौतिकी मॉडर्न फिजिक्स का बेटा जी फादर बोलते हैं। फिर से सुनना बेटा, आधुनिक भौतिकी मॉडर्न फिजिक्स का फादर बोलते हैं, ठीक है। अब बच्चों आधुनिक भौतिकी क्या है बेटा, इसका मैं छोटा एग्जांपल दूंगी जो तुम लोग समझ पाओगे। हम लोगों ने अर्धचालक के बारे में पढ़ा था, याद करो बच्चों, हमने अर्धचालक के बारे में पढ़ा था, पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? अरे सुन लो भैया, सुन लो सुन लो सुन लो, बिल्कुल बिल्कुल बेटा बिल्कुल। अगर बेटा जी तुमने याद हो तो हम लोगों ने जो है अर्धचालक के बारे में पढ़ा था, सिलिकॉन जो है गैलेनियम, सेलेनियम, जर्मेनियम, ये सब क्या होते हैं? अर्धचालक होते हैं। बस आप इतना समझो कि जो सेमीकंडक्टर्स हैं बेटा, ये हमारे जो है आधुनिक भौतिकी के अंतर्गत ही आते हैं। अगर आज सेमीकंडक्टर्स नहीं होते बेटा जी, तो कभी भी आज हमारा फोन, अरे बाप रे फोन थोड़ा सा टूटा हुआ है, है ना, <laughs> जज मत करना, फोन टूटा हुआ है, है ना, देख लो, मतलब कि साधारण जीवन जीते हैं हम, है ना। <laughs> तो बच्चों देखो सिंपल सी बात है, अगर ये फोन ना होता, अगर ये फोन सेमीकंडक्टर्स के बारे में ना पढ़ा होता, तो बच्चों कभी भी हम एक छोटे से फोन में सारी चीज़ों को ना देख पा रहे होते। बेटा जरा ध्यान से देखो, यहाँ पर एक तुम्हें टीवी दिख रही होगी, अगर तुम इस टीवी की थिकनेस देखो तो बेटा इतनी कम है ना, इतनी कम थिकनेस है कि यार तुम खुद सोचो कि इतनी सारी चीज़ें हमने इतनी छोटी सी थिकनेस में कैसे आई। बच्चों ये सारी की सारी बेटा चीज़ें जो हैं ये सेमीकंडक्टर्स की वजह से ही पॉसिबल हुई हैं। और क्लास ट्वेल्थ में बेटा आप लोग सेमीकंडक्टर्स को बनाना पढ़ोगे कि आखिरकार सेमीकंडक्टर्स बनते कैसे हैं। क्या ये बात समझ में आ गई? पक्का समझ में आ गई? पक्का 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 पक्का, जल्दी बोलो, जल्दी जल्दी जल्दी। अरे भैया ये बात समझ में आई कि नहीं आई? अरे आई कि नहीं आई बोलोगे? अरे बोल दो चचा। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, पक्का। एक बार जल्दी से थम्स अप, एक बार जल्दी से हार्ट, जो तुम्हें बनाना है वो बता दो, जल्दी बना दो फटाफट से। इसके बाद मैं तुम्हें बहुत ही इंटरेस्टिंग सा, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट समझाने वाली हूँ जो कि हमारी फिजिक्स का है, यूनिफिकेशन एंड रिडक्शन। जल्दी, बस तुम लोग ना इस छोटे छोटे दिल लेके ना, मतलब कि क्या बताऊं तुम्हें, तुम लोग सारे काम करवा लेते हो मेरे से, सच में। ऐसे मुझे पता है तुम लोग बहुत मक्खन पॉलिश करते हो, ठीक है, ऐसे छोटे छोटे से दिल बना के भेज दोगे, पता है मैम पिघल जाएंगी, मैम बस मेरी सारी बातें मान लेंगी, है ना। बहुत बहुत तुम लोग यार ना बिल्कुल ऐसे बिल्कुल ना मेरा इमोशनल कर देते हो यार। चलो बस बस बस, इतने सारे दिल आगे कहाँ संभाल के रखूंगी भाई, कहाँ संभाल के रखूंगी। आ जाओ यहाँ पर आ जाओ, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। अब बच्चों यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार जो फिजिक्स है उसमें जितने भी हमारे सिद्धांत हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, या फिजिक्स में सिद्धांत किस तरह से आ रहे हैं, या फिजिक्स में हम फिजिक्स जब इतनी सारी चीज़ें हो रही हैं नेचर में, तो अब उन्हें हम लोग किस तरह से फिजिक्स के अंदर समझने की कोशिश करते हैं। बच्चों फिर से सुनिएगा, एक बात है एकीकरण यानी कि यूनिफिकेशन, और बच्चों सेकंड है न्यूनीकरण। बच्चों फिजिक्स में हम लोग जितनी भी चीजें देखेंगे, प्रकृति में जितनी भी घटनाएं बच्चों घटित हो रही हैं, उनको हम लोग इस तरह से बेटा जी समझने की कोशिश करते हैं हमारे फिजिक्स में। बेटा यूनिफिकेशन का मतलब क्या होता है? देखो यून पहले मैं तो डेफिनेशन बता देती हूँ, इसका मतलब समझा देती हूँ, इसके बाद मैं एग्जाम्पल से समझाऊंगी, क्योंकि यार बच्चों ऐसे तुम्हें समझ में नहीं आएगा। बेटा यूनिफिकेशन का मतलब होता है कि प्रकृति में प्रकृति में एक जैसी जो घटनाएं हैं या फिर एक जैसी जो घट अलग अलग जो घटनाएं हो रही हैं, प्रकृति में अलग अलग घटनाएं जो एक जैसी लगती हैं या फिर जिनमें सिनेरियो एक जैसा दिख रहा होता है, उसको किसी एक सिद्धांत से समझने की कोशिश। बच्चों फिर से सुनना, हाँ बेटा फिर से सुनना, बेटा फिर से सुनना, बउआ फिर से सुन लो, फिर से सुन लो कि बच्चा एकीकरण का मतलब क्या है। एकीकरण का मतलब है प्रकृति में अलग-अलग घटनाओं को किसी एक सिद्धांत से समझना। बेटा मैं इसका एग्जाम्पल समझाती हूँ। यूनिफिकेशन का मतलब क्या है, जैसे बच्चों देखो, हमें हमने समुद्र में ज्वार भाटा देखा। बेटा ज्वार भाटा एक अलग बच्चों क्या है, एक अलग प्राकृतिक घटना है। मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना बेटा, दिमाग से निकल जाएगा, समझ नहीं पाओगे। फिर से सुनना बच्चों, समुद्र में ज्वार भाटा का आना ये एक प्रकार की घटना है, प्राकृतिक घटना ही है। सूर्य के चारों ओर पृथ्वी का घूमना या फिर बाकी ग्रहों का घूमना ये एक प्रकार की बेटा जी घटना है, है कि नहीं है? हम पृथ्वी पर खड़े हुए हैं या पृथ्वी पर सारी चीजें एग्जिस्ट कर रही हैं, ये एक प्रकार की घटना है कि नहीं है? बिल्कुल घटना है बच्चों। उसी प्रकार से उसी प्रकार से जैसे ही हम किसी वस्तु को ऊपर की ओर फेंकते हैं तो वो नी, वो नीचे आके गिरती है, ये एक प्रकार की घटना है। अब अगर तुम इन सारी सारी की सारी चीजों को समझने की कोशिश करो तो बेटा जी फिजिक्स बोलती है कि इन सभी के पीछे का जो कारण है या इन सभी के पीछे ये जो ग्रेविटेशन है यही काम कर रहा है, गुरुत्वाकर्षण बल ही काम कर रहा है। तो हमने क्या किया, प्रकृति में अलग-अलग जो घटनाएं घटित हो रही हैं उनको हमने किसी एक सिद्धांत से समझ लिया। आई बात समझ में? पक्का समझ में आ गई? और एग्जाम्पल दूं, आ गई समझ में? या फिर और एग्जाम्पल तो जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। या दूसरा एग्जाम्पल दूं बेटा, जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी कमेंट करो, फिर टाइम हो जाए, क्लास ओवर करनी पड़ जाएगी। जल्दी बता दो, दूसरा एग्जाम्पल दूं क्या?
दूसरा एग्जाम्पल दूं, पक्का दूं और दूं? चलो ठीक है, फिर से बताती हूँ, दूसरा एग्जाम्पल से समझाती हूँ बच्चों, फिर से समझो, फिर से समझो, तुम लोग ही जवाब दोगे, आप लोग जवाब दोगे। मैं घटनाओं का नाम ले रही हूँ बच्चों, मेरी बात सुनना, मैं घटनाओं का नाम ले रही हूँ, इन सारी घटनाओं के पीछे का जो रीजन है वो तुम लोग कमेंट करोगे, ठीक है। फिर से बच्चों सुनना, फिर से सुनना, आकाश का रंग नीला दिखाई देना ये अलग घटना है, समुद्र में पानी का नीला दिखाई देना, नदी में पानी का नीला दिखाई देना ये अलग घटना है, है कि नहीं है। टिंडल प्रभाव, बच्चों देखो ना, आपको यहाँ पर एग्जाम्पल दिख रहा होगा, ये बच्चों देखो जरा एग्जाम्पल, ये टिंडल प्रभाव का एग्जाम्पल है, है ना बेटा। ये घटना अलग प्राकृतिक घटना है। सूर्योदय सूर्यास्त के समय सूर्य का लाल दिखाई देना अलग घटना है। रेलवे के सिग्नल का रेड दिखाई देना या रेड कलर रखना ये अलग घटना है। खतरे का निशान लाल होना बच्चों ये अलग घटना है कि नहीं है। जब हम लोग चंद्रमा पर जाते हैं, अंतरिक्ष में जाते हैं, तो आसमान का काला दिखाई देना ये अलग घटना है। लेकिन इन सभी के पीछे का कारण क्या है, इन सभी के पीछे का बच्चों, इन सभी के पीछे का सिद्धांत क्या है? Physics बताती है कि ये सारी की जितनी सारी घटनाएं हैं ये किस बेटा किस वजह से हो रही हैं? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण हो रही हैं, प्रकाश का प्रकीर्णन। तो बच्चों आप खुद सोचो, हमने क्या किया, यूनिफाई कर दिया हमने बच्चों, अलग अलग अपवर्तन नहीं यार, अभी तो टेंथ पढ़ाया था, पागल हो क्या, अपवर्तन थोड़ी है, प्रकाश का प्रकीर्णन है। सच में यार तुम लोग बहुत बहुत ऐसे भुलक्कड़ कैसे हो, बादाम खाना शुरू करो, अभी तो कुछ भी नहीं पढ़ा रही हूँ, सब पुराना ही पढ़ा रही हूँ, Physics की जो डेली लाइफ एग्जाम्पल है वही बता रही हूँ, कैसे याद रखोगे आगे। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तो बच्चों हमने क्या किया, हमने अलग अलग घटनाओं को किसी एक नियम से समझ लिया, यानी बच्चों क्या हुआ, यूनिफिकेशन हो गया। तो बच्चों हम लोग क्या करते हैं भैया, ऐसे समझो ना, हम लोग क्या करते हैं, अलग अलग घटनाओं को किसी एक नियम से समझने की कोशिश करते हैं। वेरी नाइस। अब बच्चों यहाँ पर आगे बात आते हैं, रिडक्शन का मतलब क्या है, रिडक्शन का मतलब क्या है। बच्चों याद करो तुम लोगों को किससे डर लगता था, जल्दी जल्दी जल्दी, तुम सबको किस टॉपिक से डर लगता था, जल्दी कमेंट करो, वो मैं यहाँ पे लिखने वाली हूँ। देखते हैं कि तुम्हारा डर और मेरा यहाँ पर लिखना कितना मैच करता है। जल्दी कमेंट करो, जल्दी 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 जल्दी। तुम सबको क्लास टेंथ में सबसे खतरनाक टॉपिक कौन लगता था, कौन सा टॉपिक सबसे खतरनाक लगता था, यहाँ पे कमेंट करो, मैं यहाँ पर लिखने वाली हूँ। अरे भैया Physics की बात कर रही हूँ, भौतिकी की बात कर रही हूँ। देखते हैं कि तुम और मैं कितना मैच कर पाते हैं, मैं तुम्हें कितना समझती हूँ और तुम लोग जो है कितना सही आंसर देते हो।
जल्दी। ए प्रतिरोध कहाँ कठिन था, प्रकाश तो सबसे इजी है, थप्पड़ मारूंगी। प्रकाश के बारे में कुछ बोला तो मेरा फेवरेट टॉपिक है वो। मैं यहाँ पे लिखने वाली हूँ, गेस करना, मतलब तुम लोग देखना, ठीक है, तब तक और बच्चे कमेंट कर दो। देखना नहीं है, चीटिंग नहीं करनी है, ठीक है, चीटिंग नहीं करनी है। चीटिंग करोगे ना तो सुनना काला कौवा काट लेगा। देखो क्या मैंने सही लिखा, क्या क्या मैंने सही लिखा, क्या मैंने सही लिखा, क्या मैंने सही लिखा? सबका डर यही था कि नहीं था, पहले बताओ। विद्युत मोटर और विद्युत जनरेटर, बच्चों बिल्कुल सही कहा, इलेक्ट्रिक मोटर और इलेक्ट्रिक जनरेटर, ये वो टॉपिक थे जिन्हें हमें समझने में बहुत मुश्किलात आई, है ना बच्चों। रियल में ऐसा ही होता है कि बहुत सारी जो जटिल घटनाएं होती, फिर से बच्चों सुनना, जटिल घटनाएं, है ना, जटिल घटनाएं। बेटा जटिल घटनाओं का मतलब क्या होता है, जिनको समझना इतना आसान ना है, जिनको समझना इतना आसान नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल सही कहा बच्चों। तो इलेक्ट्रिक मोटर और इलेक्ट्रिक जनरेटर बच्चों ये कैसे कैसे कॉन्सेप्ट थे या ये कैसे टॉपिक्स थे बच्चों जिनको समझने में हमें बहुत मुश्किलात आती थी, बहुत डर लगता था और ये इतनी आसानी से समझ में नहीं आता था। तो बच्चों हमें ये कैसे समझ में आया, कैसे समझ में आया था? जब हमने इनके छोटे छोटे टुकड़े करे थे। बच्चों विद्युत मोटर और जनरेटर को हमने समझने के लिए क्या किया था, जल्दी बताओ बच्चों, ये टॉपिक हमें कैसे समझ में आया था? जब बेटा जी हमने क्या किया, जब बच्चों हमने पहले तो चुंबक के बारे में पढ़ा, है ना बेटा, पहले हमने चुंबक के बारे में पढ़ा बेटा जी, उसके बाद जो है हमने आर्मेचर के बारे में पढ़ा, कुंडली के बारे में पढ़ा था बेटा, इसके बाद हमने ब्रुशों का काम समझा, इसके बाद बच्चों हमने जो है विभक्त वलयों का काम समझा, विभक्त वलय का काम समझा, सर्पी वलय का काम समझा, है ना बेटा, हमने गैल्वेनोमीटर के बारे में समझा, है ना बच्चों, समझा था कि नहीं समझा था बच्चों? बिल्कुल बच्चों बिल्कुल। यानी कि बेटा रिडक्शन का मतलब क्या होता है कि बेटा देखो फिजिक्स किसी को नहीं छोड़ती है, फिजिक्स किसी को छोड़ने वाली नहीं है। बिल्कुल। प्रति पिंकी सिंह कह रही कि मैडम जी रट लिए थे बेटा, इलेवेंथ की फिजिक्स ना रट पाओगी बेटा, इलेवेंथ की जो फिजिक्स है ना वो हर टॉपिक ही इलेक्ट्रिक मोटर जनरेटर है, इलेक्ट्रिक मोटर जनरेटर ही है टॉपिक, यहाँ रट्टाफिकेशन काम ना आएगा बच्चों। बिल्कुल। यानी कि बेटा, यानी कि हमने क्या किया, हमने बेटा जी किसी मुश्किल समस्या को समझने के लिए, किसी टफ कॉन्सेप्ट को समझने के लिए क्या किया, उसको टुकड़ों में तोड़ दिया। हमने क्या किया बेटा, उसके छोटे छोटे पार्ट्स कर दिए। अब जब हमने छोटे छोटे पार्ट्स कर दिए, छोटे छोटे पार्ट्स के पीछे की जब फिजिक्स को समझा तो बेटा जी क्या हुआ, हमें मोटर और जनरेटर समझ में आ गया।
और बच्चों इसका मतलब क्या है बेटा, रिडक्शन का मतलब ही यही होता है, न्यूनीकरण का मतलब ही यही होता है कि अगर कोई जटिल समस्या है, अगर कोई जटिल घटना है, कोई बड़ी मशीन है, तो उसके पीछे की फिजिक्स को समझने के लिए हम क्या करते हैं, उसको बेटा जी छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देते हैं, उस प्रत्येक टुकड़े के पीछे की फिजिक्स को समझते हैं, जिससे हमें उस जटिल समस्या के पीछे की फिजिक्स समझ में आ जाती है। वेरी गुड, जल्दी पहले कमेंट करो कि ये इतना समझ में आ गया। पहले जल्दी कमेंट करो कि रिडक्शन समझ में आ गया, इसके बाद एक और, अ, कॉन्सेप्ट बताऊंगी। जल्दी कमेंट करो, जल्दी बेटा, जल्दी जल्दी जल्दी। पक्का समझ में आ गया? डन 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 डन, जल्दी डन डन कर दो, डन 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 डन। बहुत ही बढ़िया। तुम्हारे डन से ना मुझे यहाँ सुकून मिलता है कि मेरी एनर्जी वेस्ट नहीं हुई है। पता क्लास ना बच्चों, मैं सच बता रही हूँ, मैं अपने दिल की बात बता रही हूँ तुम लोगों से, क्लास खत्म करने के बाद ना मुझे कभी थकावट नहीं होती। पता है क्यों? क्लास अगर तुम लोगों के कमेंट्स बहुत अच्छे आए, ठीक है, तुम लोगों के तो वो प्यार है ना, उसको देख के ना बस लगता है कि यार सफल हो गई मेरी मेहनत। कभी एनर्जी डाउन नहीं लगती। और कभी भी बच्चों मैं सच बता रही हूँ ना, तुम लोगों को लगता हो, तुम लोग मैं हमेशा बोलती हूँ और क्लास के बाद ना कमेंट कर देना, पता है क्यों करती हूँ, क्यों बोलती हूँ ऐसा? मुझे पता है कि बहुत ही कम बच्चे कमेंट करते हैं, पर बच्चों सच बता रही हूँ ना कि तुम्हारे जो कमेंट्स है ना, वही तुम्हारी दिल की बात मेरे तक पहुंचने का एक जरिया है। तो बस ना तुम्हारे मुंह से मैं सुनना चाहती हूँ कि यार तुम्हें क्लास कैसी लगी, यार तुम्हें क्या समझ में आया, क्या आज मेरे बच्चे खुश थे मुझसे, है ना। और बच्चों तो तुम्हारा कमेंट में जो प्यार मिलता है ना, लास्ट बेटा जी टू थ्री डेज से मैं इंस्टाग्राम पे काफ़ी ज़्यादा जो है एक्टिव हूँ, वहाँ पर बच्चों के जो कमेंट्स आ रहे हैं, वहाँ जो तुम लोगों के जो कमेंट्स आ रहे हैं ना, उसको देख करके ना मतलब कि मैं इतना ज़्यादा एनर्जेटिक होती हूँ ना, मतलब कि बच्चों सच बता रही हूँ ना, बिल्कुल सच बता रही हूँ, क्लास के पहले भूख लगी थी <laughs> तुम लोगों के कमेंट्स पढ़ के भूख मेरी गायब हो गई है, समझ रहे हो। चलो आ जाओ यहाँ पर आ जाओ बच्चों। अब बात करते हैं कि यहाँ पर हमें इतना समझ में तो आ गया कि अगर कोई बड़ी मशीन है तो हम क्या करेंगे, बड़ी मशीन के पीछे की फिजिक्स को समझने के लिए उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ देंगे और उन प्रत्येक भाग की फिजिक्स को क्या करेंगे हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। बच्चों सेकेंड थिंग याद रखना कि फिजिक्स में ऐसा नहीं होता कि कोई एक वैज्ञानिक ने, किसी एक वैज्ञानिक ने पूरी जो है, अ, भ-, अ, परिभाषा दे दी या किसी एक वैज्ञानिक ने पूरा जनरेटर बना दिया। बच्चों याद करो जनरेटर का जो सिद्धांत था वो बेटा जी वैद्युत चुंबकीय प्रेरण का जो सिद्धांत था वो माइकल फैराडे ने दिया था। याद करो बेटा, याद करो कि जो माइकल फैराडे थे उनके सिद्धांत पे जनरेटर काम करता था। और बच्चों याद करो कि हम लोग धारा की दिशा ज्ञात करते थे फ्लेमिंग के दाहिने हाथ के नियम से।
विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव बेटा जी ज्ञात किया था किसने? ऑर्स्टेड ने। यानी बच्चों जो हमारी Physics है उसमें हम लोग किसी भी बड़ी समस्या को समझने के लिए क्या करते हैं, यूनिटी में जाते हैं ना। अलग अलग जो वैज्ञानिकों ने जो भी सिद्धांत दिए हैं, अलग अलग वैज्ञानिकों ने जो भी नियम दिए हैं, उन नियमों को लगा करके किसी जटिल समस्या को समझने का क्या करते हैं, कोशिश करते हैं। क्या ये बात समझ में आ गई? पक्का समझ में आ गई? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। बहुत ही बढ़िया बच्चों, मैं आज यहीं तक ही पढ़ा रही हूँ, लेकिन कुछ क्वेश्चन करते जाओ। और बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट बात है, पहले मैं क्विज यहाँ पर करवा रही हूँ, इसके साथ ही साथ बच्चों तुम्हें मैंने होमवर्क के लिए क्वेश्चन दिए हुए हैं। लिंक पर क्लिक करोगे तो बेटा जी वहां पर तुम्हें क्विज मिलेगी, उस पर क्लिक करना तो वहां पर तुम्हारे सामने पांच क्वेश्चंस आएंगे। और बेटा जी क्लास में अटेंड करने के बाद, क्लास एंड करने के बाद उन क्वेश्चंस को अटेंड करना। और बच्चों तुम्हारे कितने मार्क्स आए हैं वो क्लास के एंड में आकर कमेंट कर देना, ठीक है। और बच्चों साथ ही साथ बता दूं यार, आगाज batch में भी हमारी आज से ही क्लास स्टार्ट हो चुकी है। पहले तो जल्दी एक बार कमेंट कर दो कि यार क्या तुम लोग क्विज के लिए रेडी हो? मजा आ गया क्लास में? पक्का मजा आ गया? पक्का मजा आ गया? पक्का? जल्दी जल्दी कमेंट करो। हाँ बेटा, बेटा यूट्यूब पर जो हमारा यूट्यूब पर बेटा जी ऐप पर नहीं, यूट्यूब पर ही वो लिंक अवेलेबल है। पक्का रेडी? पक्का पक्का रेडी? चलो चलो चलो, पक्का पक्का रेडी। बेटा मैं थोड़ा, मैं जल्दी आऊंगी यार, परेशान क्यों हो रहे हो? तुम्हें छोड़ के कहाँ जाऊंगी यार, तुम्हें छोड़ के कहाँ जाऊंगी बताओ? हाँ कोई है तुम लोगों के अलावा, तुम लोग ज्यादा जो है मेरा फेवरेट बताओ? इस मुझे तो नहीं लगता कि इस प्रेजेंट टाइम में जो है तुम लोगों के अलावा मैं किसी के साथ इतना टाइम स्पेंड करती हूँ। घर पे भी जाती हूँ तो इंस्टाग्राम पर तुम लोगों के मैसेज पढ़ती रहती हूँ। किसी बच्चे ने स्टोरी मेंशन किया होता है, किसी बच्चे ने ऐसे बड़ा सा मैसेज लिखा होता है। चलो आ जाओ। सो कमेंट में आंसर देना, क्योंकि तुम्हें पता है पप्पू भैया क्लास छोड़ के चले गए हैं, तो बेटा जी आपको ही कमेंट करना पड़ेगा। बहुत बढ़िया, आ जाओ। पहला प्रश्न, चंद्रमा से देखने पर आकाश का रंग कैसा दिखाई देता है या फिर आकाश कैसा दिखाई देता है? जल्दी। अरे बेटा रिजल्ट की टेंशन ना लो, रिजल्ट आ जाएगा। तुम बस इलेवेंथ को एंजॉय करो, तुम्हारे लिए तो यार क्लास स्टार्ट करी है और तुम्हें रिजल्ट की चिंता है अभी भी। मेरा तो बिल्कुल मेरे दिमाग तो कुछ आ ही नहीं रहा, बस तुम और मैं, बस मैं और तुम, है ना, मैं और तुम। जल्दी, चंद्रमा से देखने पर आकाश कैसा दिखाई देता है? गाइस जल्दी कमेंट करो। वेरी नाइस बच्चों, चंद्रमा से देखने पर जो आकाश है वो कैसा दिखता है? बिल्कुल ब्लैक दिखता है, काला दिखता है, हमें पता है। वहां वायुमंडल नहीं है इसलिए प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं हो पा रहा है। द्रव्यमान ऊर्जा की तुल्यता किस वैज्ञानिक ने स्थापित करी? बच्चों इसको हम लोग E बराबर एम सी स्क्वायर के नाम से जानते हैं। बच्चों इसके बारे में अपनी अगली क्लास में समझाऊंगी, बहुत मजा आएगा पढ़ के। जल्दी बताओ कि यह सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? भले तुमने पढ़ा नहीं है लेकिन तुम्हें इतना तो पता है कि ये सिद्धांत किसने दिया।
जल्दी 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 कमेंट करो, जल्दी कमेंट करो। फिजिक्स लवर हो तो ये नाम याद होना चाहिए। अगर सच में फिजिक्स लवर हो तो ये नाम याद होना चाहिए। और सच में क्या तुम फिजिक्स लवर हो यार, धोखा मत देना है ना। Ruchi Mam ना बहुत इमोशनल है यार, मैं ना दिल से कनेक्ट होती हूँ, समझ रहे हो, तो यार मेरे को धोखा नहीं चाहिए है ना। अल्बर्ट आइंस्टाइन, वेरी नाइस बच्चों, वेरी नाइस, अल्बर्ट आइंस्टाइन, बहुत बढ़िया, the great scientist Albert Einstein, father of modern physics. आगे बढ़ेंगे, जल में तैरना, पानी में तैरना, मैं देखो हेल्प कर रही हूँ तुम्हें थोड़ी सी। पानी में तैरना न्यूटन का कौन सा, न्यूटन के किस नियम पर आधारित है? जल्दी कमेंट करो। पानी में तैरना, आज ब्लू है पानी, पानी में हम लोग पानी में तैर रहे हैं, है ना, नैया पार लगा लेंगे। जल्दी बताओ, जल्दी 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 जल्दी। एग्जैक्टली, हम लोग पानी को पीछे धक्का देते हैं, पानी हमें आगे धक्का देता है। बच्चों क्रिया प्रतिक्रिया नियम, अगर कर भला तो हो भला। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, वेरी नाइस बच्चों। सौर ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण है। बच्चों ये मैं तुमसे कह सकती हूँ एक ऐसा टॉपिक है या एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसमें जो फिजिक्स में भी तुम पढ़ते हो, जो तुम केमिस्ट्री में भी पढ़ते हो, और जो तुम्हें, जो तुमने बायो में ही पढ़ा हुआ है, जो तुमने बायो में ही पढ़ा हुआ है। चूंकि बच्चों इसमें ऊर्जा के बारे में बात हो रही है इसलिए बच्चों ये फिजिक्स में आ गया। क्योंकि इसमें केमिकल्स बनते हैं, केमिकल रिएक्शन होती है, इसलिए ये केमिस्ट्री में आ जाता है। चूंकि ये वनस्पतियों में हो रहा है इसलिए बच्चों ये बायो में आ जाता है। बिल्कुल फोटोसिंथेसिस, वेरी गुड बच्चों, प्रकाश संश्लेषण, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। सो बच्चों आज इस धमाकेदार क्लास को हम यहाँ पर एंड कर रहे हैं। ये हमारी पहली क्लास थी और तुम सबको उम्मीद करती हूँ कि बहुत मजा आया होगा। पहले गाइस जल्दी कमेंट कर दो कितने बच्चों को सच में मजा आ गया, कोई एक मिनट के लिए बोर तो नहीं हुए? जल्दी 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 कमेंट करो, जल्दी, तुम्हारे कमेंट्स पढ़ के जाऊंगी। अरे भैया जल्दी बताओ। अरे अभी बाय मत बोलो यार, बहुत जल्दी रहती तुम लोगों को, मुझे भी तो जाना है ना। हाँ इतना नहीं रुक सकते हो, इतना नहीं रुक सकते, एक मिनट नहीं रुका जाता है, बस क्लास से तुमने चल दिए, भग गए। हाँ अरे अब तो कहीं इतना टाइम भी नहीं देना है, दिन का एक घंटा मैम को नहीं दे सकते हो तुम? बताओ 24 घंटों में एक घंटा मांगती हूँ तुमसे। बहुत ही बढ़िया, मजा आ गया। इंस्टाग्राम आईडी लिख लो, लिख लो, लिख लो, लिख लो, लिख लो, रुचि 16 Doubtnut है बच्चों। यहाँ पर मैं एक्टिव रहती हूँ, है ना, यहाँ पर तुम मुझसे अपने दिल की बातें <laughs> दिल की बातें शेयर कर सकते हो, दिमाग में कोई परेशानी आती है उस वो शेयर कर सकते हो। दिल और दिमाग का निवारण Ruchi Mam के द्वारा यहाँ पर किया जाता है।
यहाँ पर किया जाता है, ठीक है। और बुरा मत मानना अगर किसी का रिप्लाई नहीं कर पाती हूँ टाइम से तो, ठीक है। तो बच्चों मिलूंगी मैं तुमसे अपनी अगली क्लास में होमवर्क करके। यार देखो मार्क्स अपने शेयर करना मत भूलना, जल्दी से क्लास एंड करके फटाफट से जाओ, होमवर्क करो जा करके और देखो तुम्हें वहां पर कितने स्कोर मिले हैं। होमवर्क में मैंने क्वेश्चन थोड़े से टफ रखे हैं, देख पाना कि वहां पर तुम कर पा रहे हो, क्वेश्चंस कितने कर पा रहे हो, और अपने मार्क्स जल्दी से कमेंट करना। और क्लास के एंड में सबको बताना है कि यार क्लास कैसी लगी है। ऐप वाले प्लीज़ यार यूट्यूब पर एक बार कमेंट करना, यूट्यूब पर कमेंट कर देना, वैसे मैं वहाँ पर कमेंट पढ़ने वाली हूँ। हाँ बच्चों नेक्स्ट क्लास मेरी जल्दी होगी, थोड़ा सा इंतजार तो करो यार Ruchi Mam से पढ़ने के लिए, है ना, थोड़ा सा इंतजार। और बच्चों अगली बार मिलूंगी तुमसे तो बहुत ही ज़्यादा हम लोग, अ, चीज़ों को पढ़ने वाले हैं। बच्चों नई नई चीज़ें पढ़ोगे। आज की क्लास में काफ़ी सारा बेसिक था जो तुम्हें पता था, अगली क्लास बिल्कुल नई लगेगी तुम्हें, नए नए नाम सुनोगे। बच्चों मिलती हूँ आपसे अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you, love you so much. अगली क्लास में मिलूंगी, बाय बाय।